जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, 11 November 2023 को class 8 का गणित और हिंदी का weekly test लिया जाएगा और इस वीडियो में हम लोग मैथ के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को करेंगे। इसके पहले मैंने आपको मैथ के सेट 1 की वीडियो प्रोवाइड कर दी है, मॉडल सेट 1, आप लोग उसे ज़रूर देखिए बच्चे, आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेट 2 के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला प्रश्न है पाँच एक्स जोड़ चार बराबर नौ, समीकरण को हल करने पर x का मान क्या होगा। तो देखिए पाँच एक्स का पाँच एक्स लिखिए, ये प्लस का चार है, इसको उठा करके लेके आएंगे इधर बराबर के इधर, तो ये माइनस का चार होगा, तो नौ माइनस चार। पाँच एक्स का पाँच एक्स लिखिए, नौ में से चार घटाएंगे तो पाँच, ठीक है। X का x लिखिए, अब यह जो पाँच एक्स के साथ गुना में है इधर आएगा तो होगा बट्टे में, पाँच का पहाड़ा पाँच एक बार में, तो यहाँ पे x का मान एक आ गया, सही विकल्प ए होगा। दूसरा प्रश्न दे रखा है छः एक्स जोड़ दस बराबर बाईस में x का मान क्या होगा। पिछले प्रश्न की तरह ही है, छः एक्स का छः एक्स लिखेंगे और यह प्लस के दस को इधर लेके आएंगे तो यह माइनस का दस होगा, बाईस माइनस दस, छः एक्स का छः एक्स हो गया, बाईस में से दस को घटाएंगे तो बचेगा बारह, एक्स के साथ छः गुना में है, इधर आएगा तो होगा भागा में, यानी बारह बट्टे छः, छः का पहाड़ा बारह दो बार में तो दो आ गया, x का मान दो आ गया। तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न दे रखा है बच्चा पंद्रह प्लस एक्स बट्टे दो बराबर उनतीस में x का मान क्या होगा। यहाँ पर देखिए प्रश्न इस प्रकार है, पंद्रह प्लस एक्स बट्टे दो बराबर उनतीस, यहाँ पे हमें x का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पंद्रह प्लस का है, कुछ नहीं है तो यहाँ पे इसके आगे प्लस लिखा हुआ है, इस पंद्रह को उठा करके बराबर के इधर लेके आएंगे तो यह माइनस का होगा, तो यहाँ पे x बट्टे दो का x बट्टे दो लिखिए बराबर उनतीस, प्लस का पंद्रह इधर आएगा तो माइनस का पंद्रह हो जाएगा, x बट्टे दो का x बट्टे दो, उनतीस में से पंद्रह घटाइए तो नौ में से पाँच घटाएंगे तो चार, दो में से एक घटाएंगे तो एक, ठीक है। अब x के साथ जो दो है वो है भागा में, इसको भी इधर लेके आएंगे तो होगा गुना में, चौदह गुने दो, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो x का मान कितना आ गया जी, अट्ठाईस आ गया। सी विकल्प सही उत्तर है। चौथा प्रश्न दे रखा है ग्यारह प्लस छः पी बराबर सात में p में का मान क्या, p का मान क्या होगा, यह प्रश्न दे रखा है।
हमें यहाँ पे p का मान ज्ञात करना है, तो 11 प्लस छः पी बराबर सात है। 11 यहाँ पे प्लस का है, इसको उठा करके इधर लेके आएंगे तो होगा माइनस का, ठीक। तो देखिए छः पी बराबर सात, प्लस का ग्यारह था, इधर आया तो माइनस का ग्यारह हो गया। छः पी का छः पी हो जाएगा, ग्यारह में से सात घटाएंगे तो बचेगा माइनस का चार। माइनस का चार कैसे बचेगा, क्योंकि इन दोनों में से ग्यारह बड़ा है, ग्यारह के आगे माइनस का चिन्ह, इसीलिए ग्यारह चार के आगे माइनस बच लगेगा। अब यहाँ पे जो छः है वो p के साथ गुना में है, इसको इधर लेके आएंगे तो होगा भागा में, तो p बराबर माइनस चार बट्टा छः कट जाएगा, दो दूनी चार, दो तिया छः, माइनस दो बट्टे तीन, तो माइनस दो बट्टे तीन ए विकल्प सही उत्तर होगा। आठ, यहाँ पे पांचवा प्रश्न दे रखा है, आठ बराबर क्यू जोड़ तीन में क्यू का मान क्या होगा। देखिए यहाँ पे जो तीन है वो क्यू के साथ प्लस में है, इसको इधर लेके आए तो यह होगा माइनस में, यानी आठ माइनस तीन बराबर क्यू, ऐसे लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्लस का था, इसको इधर लेके आए तो यह हो गया माइनस का, ठीक। तो आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच बराबर क्यू, तो क्यू का मान पाँच आ गया। छठा प्रश्न दे रखा है, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात दो है तथा उनका अंतर इक्कीस है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। यहाँ पे कई बच्चे क्या करेंगे, मानेंगे कि पहले संख्या को दो एक्स, दूसरी संख्या को पाँच एक्स, फिर घटा करके ऐसे, लेकिन आपको विकल्प में ऐसे नहीं करना है बच्चा। सीधा आप देखिए यहाँ पे अनुपात दे रखा है दो अनुपात पाँच, ठीक है। इन दोनों का अंतर कितना है, तीन है जी, तो तीन इक्कीस के बराबर कर दीजिए। तीन किसके बराबर है, इक्कीस के बराबर है। हमें संख्याएं ज्ञात करनी है, संख्याएं दो अनुपात पाँच के अनुपात हैं, तो सबसे पहले दो का मान ज्ञात करते हैं। दो का मान कितना होगा, इक्कीस बट्टा तीन गुने दो, तीन सत्ती इक्कीस, तो पहली संख्या आ गई सात दूनी चौदह, पहली संख्या आ गई चौदह। अब दूसरी संख्या इसी तरह ज्ञात कर लेते हैं, दूसरी संख्या इसी तरह हम ज्ञात कर लेते हैं। दूसरा संख्या पे दूसरा अनुपात कितना दे रखा है, पाँच दे रखा है, तो दूसरी संख्या हम यहाँ पे निकाल सकते हैं पाँच। पाँच का भी मान कितना होगा, इक्कीस बट्टा तीन गुने पाँच, तीन सत्ती इक्कीस, सात पचे पैंतीस, यानी चौदह और पैंतीस होगा। बी विकल्प बिल्कुल सही उत्तर है।
सातवां प्रश्न दे रखा है, छः के तीन लगातार गुणजों का योग 144 है। गुणजों को ज्ञात करना है। प्यारे बच्चों, मैंने आप सभी को कक्षा आठ का जो एक चर वाला रैखिक समीकरण है, इसके संबंधित जितने भी एक्सरसाइज हैं सभी करवा दिए हैं। आप सभी उसे ज़रूर देखिए बच्चा, आपको एकदम बेसिक से समझाया गया है और बहुत अच्छे तरीके से समझाया गया है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से class 8 के मैथ प्लेलिस्ट से एक्सरसाइज 8.1, 8.2, 8.3 को बैठ के जरूर जाइए। सबसे पहले यहाँ छः के तीन लगातार गुणज दे रखा है, तो पहला होगा एक्स, ठीक है, पहला एक्स होगा, दूसरा एक्स प्लस छः होगा और तीसरा एक्स प्लस बारह होगा, क्योंकि छः का गुणज है। ये 144 के बराबर है तो 144 के बराबर कर देंगे। अब यहाँ पे गिनिए एक्स कितना है, एक्स को यहाँ पे आप गिनिएगा तो एक दो तीन, तीन एक्स है तो तीन एक्स लिख देंगे। यहाँ पे बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह लिख देंगे, तीन एक्स जोड़ अट्ठारह, तीन एक्स जोड़ अट्ठारह बराबर एक सौ चवालीस। अब तीन एक्स का तीन एक्स होगा, अठारह प्लस का इधर इधर आएगा तो होगा माइनस का, एक सौ चवालीस माइनस अट्ठारह, घटाइए, घटाने पर इधर तो तीन एक्स का तीन एक्स बचेगा, एक सौ चवालीस में से अट्ठारह घटाएंगे तो यहाँ घटा लेते हैं एक सौ चवालीस में से अट्ठारह, चौदह में आठ गया तो छः और यहाँ पे तीन में एक गया तो दो, एक सौ छब्बीस बचेगा, एक सौ छब्बीस। अब x के साथ तीन गुना में इधर आएगा तो भट्टे में, यानी एक सौ छब्बीस बटा तीन, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, पहली संख्या बयालीस आ गई, तो पहली संख्या बयालीस आई, विकल्प में एक ही है बयालीस अड़तालीस चौवन, बी विकल्प होगा। आठवां प्रश्न दे रखा है, रीमा और सीमा की वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात सात है, चार वर्ष बाद दोनों की आयु का योग बत्तीस हो जाएगा, रीना की वर्तमान आयु ज्ञात करें। देखिए तो यहाँ पे दे रखा है पाँच अनुपात सात और दोनों के चार वर्ष बाद आयु का योग जो है वो बत्तीस हो जाएगा। तो सबसे पहले रीना की आयु पाँच एक्स है, उसमें भी चार जुड़ेगा प्लस चार, और जो सीमा की आयु है सात एक्स, उसमें भी चार जुड़ेगा, और इनका योगफल तो दोनों का बीच प्लस लगाएंगे कितना हो जाएगा बत्तीस हो जाएगा। इस समीकरण को हल कीजिए, x का मान ज्ञात कीजिए, उससे रीना और सीमा दोनों की आयु ज्ञात हो जाएगी। तो सबसे पहले x वाले को जोड़ते हैं, पाँच एक्स सात एक्स, सात पाँच बारह, बारह एक्स हो गया। अब जिसके साथ x नहीं उसे जोड़ते हैं, चार और चार आठ, आठ हो गया बराबर बत्तीस, बारह एक्स का बारह एक्स बत्तीस का बत्तीस लिखिए, प्लस के आठ को उठा करके इधर लेकर आएंगे तो माइनस का आठ हो जाएगा। बारह एक्स का बारह एक्स लिखिए, बत्तीस में से आठ घटाएंगे तो चौबीस, ठीक है। तो x बराबर चौबीस, बारह था गुना में, इधर आएगा तो होगा भागा में, दो का पहाड़ा में चौबीस, बारह बार, दो का पहाड़ा में चौबीस, यहाँ पे बारह था, नीचे भी बारह लिखेंगे, बारह, बारह का पहाड़ा में चौबीस, दो बार में, x का मान दो आ गया। यहाँ पे x का मान कितना आया है बच्चा, x का मान आ गया है दो। अनुपात दे रखा था रीना और सीमा, पाँच अनुपात सात। अब पाँच यहाँ पे रीना की आयु पूछे तो पाँच की गुना दो से कर दीजिए दस वर्ष, सीमा का आयु पूछे तो पाँच सात की गुना दो से कर दीजिए चौदह। तो रीना की आयु दस वर्ष, सीमा की आयु चौदह वर्ष। तो किसका पूछ रखा है, रीना, रीना की आयु दस वर्ष होगा। नौवां प्रश्न दे रखा है, दो एक्स जोड़ पाँच बराबर सत्रह में एक्स का मान क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे प्लस का पाँच है, उठा करके इधर लेकर आएंगे तो होगा माइनस का पाँच, दो एक्स बराबर सत्रह माइनस पाँच, दो एक्स का दो एक्स लिखेंगे, सत्रह में से पाँच घटाएंगे तो आएगा बारह, एक्स बराबर बारह भागा दो, छः आएगा, छः विकल्प सही है, ए होगा। दसवां प्रश्न है, पाँच वाई माइनस तीन बराबर तीन दो वाई प्लस एक में y का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रश्न को मैं थोड़ा सा हल कर दे रहा हूँ, आपको पूरा यहाँ पे कमेंट में इसका उत्तर लिखना है। देखिए पाँच की गुना y से भी होगी, पाँच की गुना माइनस के तीन से भी होगी, तो पाँच की गुना y से होगी तो पाँच वाई और माइनस का माइनस पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, बराबर तीन की गुना दो वाई से तो तीन दूनी छः वाई प्लस तीन की गुना एक से होगी तो तीन। अब यहाँ पे कैसे करेंगे सर इसे, देखिए पाँच के साथ भी y है, छः के साथ भी y है, यहाँ पे पंद्रह के साथ कुछ नहीं है, तीन के साथ भी कुछ नहीं है, तो समान चर यहाँ पे चर अचर को एक साथ लिखिए, पाँच वाई का पाँच वाई प्लस के छः वाई को इधर लेकर आएंगे तो माइनस का छः वाई होगा, बराबर प्लस का तीन है तो तीन लिखिए, यहाँ पे माइनस के पंद्रह को इधर लेकर आएंगे तो प्लस का पंद्रह हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए पाँच वाई में से माइनस का छः वाई घटाएंगे तो बचेगा माइनस का वाई, माइनस का एक वाई भी लिख सकते हो, लेकिन आप यहाँ पे माइनस वाई लिखेंगे, और इधर पंद्रह तीन अट्ठारह आ गया। यहाँ पे आप बताएंगे कि अट्ठारह उत्तर होगा, लेकिन देखिए कोई भी यहाँ पे जो यहाँ पे दे रखा है बच्चा अचर, वो कभी भी माइनस में नहीं होता है, तो हम क्या करेंगे, इसकी भी गुना माइनस एक से कर देंगे इधर माइनस एक से और इसकी भी गुना माइनस एक से कर देंगे, क्योंकि दोनों तरफ समान संख्या से गुना कर रहे हैं। तो यहाँ माइनस से माइनस कट गया, यहाँ बचा y और इधर बचेगा माइनस अट्ठारह, तो y का मान माइनस अट्ठारह आएगा। सही उत्तर माइनस अट्ठारह होगा। तो बच्चा यह था दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा करता हूँ कि आपने इसमें बहुत कुछ चीज़ों को सीखा होगा। आप सभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। थैंक यू बच्चा।